हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को जो photoshop में लेयर्स को फाइल में कैसे कन्वर्ट करके एक्सपोर्ट कर सकते हैं उसके बारे में बता रहा हूँ। अलग-अलग फॉर्मेट्स में आप कर सकते हैं, पीएनजी में, पीएसडी में, जेपीजी में, अलग-अलग फॉर्मेट्स में कर सकते हैं। वो कैसे करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी क्या है, कुछ इमेजेस लेता हूँ इधर मैं। सो इन तीन फाइल लेता हूँ, लेके इसको ओपन कर दो आप। अभी अलग-अलग फाइल्स है। अभी एक नया फाइल भी लेता हूँ, एक न्यू फाइल लेता हूँ। न्यू फाइल क्या है, एक इंचेस में ले लो आप, लेके एक एट बाई ट्वेल्व लेता हूँ, नहीं तो twelve by twelve by eight ले लेता हूँ। इसको रेजोल्यूशन थ्री हंड्रेड रखता हूँ, आर जी बी है, ओके बोलता हूँ। नहीं तो आपको सी एम आई के चाहिए तो सी एम आई के रख सकते हैं। सो अभी इसको क्या है, अभी ये ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड ले आया मैंने। ओके, सो इस फाइल को लेता हूँ। अभी ये जो फाइल है एडिटेड है, इसको मैं अभी के लिए वैसे ही लोड कर लेता हूँ। एडिटिंग कैसे करना वो सब आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ मैं, उस वीडियो को एंड स्क्रीन में आपको देता हूँ। सो अभी इसको क्या करना है, अभी सिलेक्ट में जाके लोड सिलेक्शन बोलता हूँ। अभी इधर आउटर करके है, इसको लोड कर दिया। इसको कॉपी करो, कॉपी करके जो एम्प्टी फाइल है इसमें लेता हूँ, इसमें आके पेस्ट कर लेता हूँ। इसको कंट्रोल टी करो, ये एक अलग लेयर बन गया। सो इसको क्या है, अभी इस तरफ रख देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी क्या है, दूसरा फाइल लेता हूँ, इस फाइल को क्लोज कर देता हूँ अभी। सो इस फाइल में आता हूँ, ये अभी इसको क्या है, थोड़ा एम्बोस करना है मुझे। ओके, एम्बोस करना है बोले तो अभी मैं क्या करता हूँ, एफ सेवन में आता हूँ। एफ सेवन में आके इस लेयर को क्या है, डबल क्लिक करो तो ब्लेंडिंग ऑप्शंस आता है। इसमें आके अभी मैं क्या करता हूँ, बेवल एंड एम्बोस में आके इसको थोड़ा साइज ऐसे बड़ा कर लेता हूँ और इसको थोड़ा ग्लेजी बना देता हूँ। ओके, ये जो पॉइंट है इसको आप सेंटर में लाएंगे तो ऐसे ग्लेज जैसा बनता है। अभी इसको क्या है, एम्बोस रखता हूँ तो और थोड़ा ये लगता है, इस तरफ लेता हूँ। सो इसमें आपको थोड़ा डेप्थ चाहिए तो डेप्थ आप दे सकते हैं। ओके, सो ये आपको समझ में आ रहा है। सो इसको इधर हाईलाइट भी ज़्यादा कर सकते हैं आप, डेप्थ और थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं। आपको जितना चाहिए उतना आप रख सकते हैं। अभी इसमें क्या है, थोड़ा साइज़ क्या है थोड़ा कम कर लेता हूँ, इतना रख के ओके बोल देता हूँ। अभी अभी क्या हुआ, ऐसे ही आप पीएसडी करके इसको आप सेव करके किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में, यानी आप CorelDRAW में लेके जाएंगे तो ये एम्बोस वगैरह सब नहीं आता है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसको कैसे लेके जाना, अलग-अलग लेयर करके एक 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 बार आप करते बैठेंगे तो बहुत टाइम भी लगता है। सो एक ही बार में सब काम हो जाता है, उसके बारे में बता रहा हूँ मैं आपको। ओके, सो अभी क्या है, इसको, इसको क्लोज करता हूँ। इस फाइल को क्या है, इसे बाहर ड्रैग करके इस फाइल को क्या है अभी इसे ड्रैग कर लेके अभी मैं इसको क्या करता हूँ, इस लेयर को क्या है मर्ज कर लेता हूँ। एक दूसरा एम्प्टी लेयर क्रिएट करो, क्रिएट करके शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल ई बोल देना तो वो मर्ज हो गया। अभी इसको क्या है, ऐसे ड्रैग करके इसके ऊपर छोड़ देता हूँ। आपको जितना बड़ा इस फाइल को क्लोज करके क्लोज कर देता हूँ। अभी इसको जितना बड़ा करना है उतना बड़ा आप इधर कर सकते हैं। अभी थोड़ा मीडियम रखता हूँ। ये क्या बन रहा है, सब अलग अलग लेयर बन रहे हैं अभी। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फिर से इस लेयर में आता हूँ। अभी इसका क्या है, बैकग्राउंड निकालना है मुझे। सो बैकग्राउंड क्या है, अभी वाइट है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैजिक वैंड टूल लेता हूँ। डब्ल्यू बोले तो मैजिक वैंड टूल आ रहा है। इसको एक बार आप क्लिक करो तो प्लेन बैकग्राउंड है तो मैजिक वैंड से आराम से हो जाएगा। सो पहले इसको क्या करना है आपको, क्लिक करने के बाद सिलेक्ट में जाके इन्वर्स करो। इन्वर्स करने के बाद अभी जो ये सिलेक्शन है इसको थोड़ा अंदर की तरफ लेना है तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट मॉडिफाई कॉन्ट्रैक्ट बोलता हूँ। कॉन्ट्रैक्ट बोलने से अभी वन पिक्सल बोलता हूँ। वन पिक्सल बोलने से ये क्या हो रहा है, चारों तरफ से क्या है इमेज में ऐसे सिलेक्शन क्या है अंदर की तरफ आ रहा है। ओके, इधर अंडू करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, इधर ये समझ में आ रहा है। ओके, सो अभी इसको क्या है इतना करने के बाद अभी इसको सिलेक्ट में जाके आप फेदर भी दे दो। फेदर क्या है अभी के लिए एक दो दे देता हूँ, टू देता हूँ, टू दे के ओके बोल दो आप। सो फेदर आ गया। अभी इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करके फिर से इस फाइल में आ जाओ, इधर पेस्ट करता हूँ तो इधर आ गया। सो अभी इसको क्या है, इस फाइल को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, इसे इस लेयर को बड़ा करके इसको क्या है एक ओवल शेप लेता हूँ इधर। इसको आर्क जैसा कट करना है मुझे अभी। सो इसको एक ओवल बनाता हूँ, थोड़ा ऊपर से ऐसे ले लो आप। ओके, ऐसे एक आर्क जैसा लेता हूँ। लेने के बाद इसको क्या है फेदर देना है। फेदर क्या है अभी एक फिफ्टी देता हूँ। सिलेक्ट मॉडिफाई फेदर, फेदर क्या है एक फिफ्टी देता हूँ। ओके बोलो। सो फेदर देने के बाद अभी मैं मास्क भी दे सकता हूँ, नहीं तो इन्वर्स बोल के आप डिलीट भी कर सकते हैं। ओके, अगर आप चाहे तो आप मास्क दे सकते हैं, मास्क भी दे सकते हैं। ओके, ये मास्क भी दे सकते हैं, नहीं तो क्या है आप सिलेक्ट में जाके इन्वर्स करके आप डिलीट भी कर सकते हैं। ओके, ये क्या हुआ, नीचे ऐसे स्प्रे जैसा कट हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। ओके, अभी इसको क्या है और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इसे। ओके, ये तीनों लेयर अलग अलग है अभी। अभी क्या करता हूँ इधर इतना ये रख के अभी मैं क्या करता हूँ इसमें कुछ टेक्स्ट टाइप कर लेता हूँ। अभी टेक्स्ट टूल लेता हूँ। टेक्स्ट टूल लेके आप क्या करो इधर क्लिक करो एक बार, क्लिक करके आप आपको जो चाहिए वो टाइप कर लो आप। ओके, अभी इसमें कंट्रोल टी बोलता हूँ, शिफ्ट के साथ ऐसे कॉर्नर पकड़ के बड़ा करना है तो प्रोपोर्शनेट में होता है। अभी क्या है फॉन्ट का कलर क्या है वाइट है, तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ ऐसे ही। ओके, और थोड़ा बोल्ड चाहिए तो आप क्या है थोड़ा बोल्ड कर लो। अभी इस फॉन्ट को क्या है थोड़ा एरियल ब्लैक बोलता हूँ तो बोल्ड हो गया। वैसे ही एक रेडी स्टाइल दे देता हूँ, इसको डबल क्लिक करो, ब्लेंडिंग ऑप्शन में आता हूँ, लेयर स्टाइल में एक स्टाइल रेडी स्टाइल दे देता हूँ।
इसको आप आके ऐसे सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, अगर दूसरा चाहिए तो इधर लोड भी कर सकते हैं, इसके बारे में भी मैंने पहले भी वीडियो दे चुका हूँ। सो इसमें क्या है, अभी इसमें आता हूँ, आके आप क्या करो, ओके बोलो, आपको कौन सा चाहिए वो आप इसे दे सकते हैं। ओके, एक बार इसको भी आप चेक कर सकते हैं। अभी इसको क्या है, ऐसे सिलेक्ट करके इसको अभी ओके बोलता हूँ, कंट्रोल टी करो और थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। अभी समझो इन सबको मुझे क्या करना है, CorelDRAW को लेके जाना है। ओके, नहीं तो कौन सा भी दूसरे ग्राफिक सॉफ्टवेयर में लेके जाना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको फाइल, फाइल में जाके आपको क्या करना है, अभी देखो ये सब हमारा लेयर्स बन गए ये सब। अभी क्या है, इतने चार लेयर्स है इसमें। ओके, सो अभी इसमें मैं क्या करता हूँ, अभी फाइल में जाके आपको क्या करना है, इधर स्क्रिप्ट में आता हूँ। स्क्रिप्ट में क्या करना है, Export Layers टू फाइल करके है, इसको क्लिक करो आप। क्लिक करके आपको क्या करना है, डेस्टिनेशन फोल्डर, ये डेस्टिनेशन आपको कहाँ पे सेव करना है, ब्राउज करता हूँ। ब्राउज करके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर डेस्टिनेशन क्या है, इधर लेयर्स करके एक फोल्डर बनाया है मैंने, उसके अंदर पीएनजी करके रखा है फाइल, इसको सिलेक्ट करता हूँ, ओके बोलो, वो डेस्टिनेशन ले लिया वो। सो वो फोल्डर क्या है, एम्प्टी है। अभी ये तो इधर का फाइल नेम जो हम एग्जिस्टेड अभी जो फाइल ओपन है उस फाइल का नेम बता रहा है, अभी ये अनटाइटल्ड है। सो इधर अलग अलग फॉर्मेट से आप सेव कर सकते हैं। अभी विजिबल लेयर्स ओनली बोले तो अभी सब विजिबल है, तो इसीलिए मैं इसको एक्टिव नहीं रखा है। ओके, अगर आप हिडन किए हैं तो जो विजिबल रहता है उतना ही आ जाता है, अभी इसको एक्टिव नहीं रखा है। सो अभी इसमें पीएसडी है, पीएसडी, बीएमपी और जेपीजी, पीडीएफ अलग अलग फॉर्मेट से आप लेयर्स को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जेपीजी वगैरह करेंगे तो पूरा फ्लैट आ जाता है, वाइट बैकग्राउंड आता है उसमें। सो इसीलिए अभी मैं क्या करता हूँ, पीएनजी लेता हूँ। पीएसडी लेने से भी क्या है, पूरा आ जाता है, लेकिन ये जो हमने एम्बोस किया हुआ है ये नहीं आता है। अगर आप पीएसडी करके जाएंगे तो ये जो एम्बोस किया हुआ है ये नहीं आता है। इसीलिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको पीएनजी फॉर्मेट में ले लेता हूँ, पीएनजी 24 में लेता हूँ। ओके, अभी इसको क्या है, ट्रांसपेरेंसी एक्टिव रखना ज़रूरी है, नहीं तो बैकग्राउंड में वाइट आ जाता है। ट्रांसपेरेंसी रख के अभी आप क्या करो, इसको रन बोल दो आप। अभी देखो एक एक लेयर को क्या है, एक एक अलग अलग फाइल से वो सेव कर रहा है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। बहुत आसानी से क्या है, आप CorelDRAW में लेके जा सकते हो, कौन सा भी ग्राफिक सॉफ्टवेयर में आप ले जा सकते हैं। Export layers to file was successful करके बता रहा है वो। बहुत ही आसानी से क्या है, आप ये सब लेयर्स क्या है अलग ग्राफिक सॉफ्टवेयर में आप ले जा सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी मैं इसको क्या करता हूँ, इधर ये मिनिमाइज कर लेता हूँ। मिनिमाइज करके अभी क्या करो आप, इधर इंपोर्ट करो। CorelDRAW में आया अभी मैं, Coreldraw में क्या है, आप माउस राइट क्लिक करके इंपोर्ट करो। इंपोर्ट वो फोल्डर कहाँ है हमारा, डेस्कटॉप के ऊपर है। अभी डेस्कटॉप पे आता हूँ। डेस्कटॉप में क्या है, लेयर्स करके है, इसको डबल क्लिक करो आप। अभी देखो इतने सारे फाइल्स, अभी पीएनजी करके एक फोल्डर है, इसके अंदर आ गए, इसको डबल क्लिक करो। इसमें जितने भी लेयर्स है सब लेयर सेलेक्ट करो आप। सेलेक्ट करके इंपोर्ट बोल दो। इंपोर्ट बोलने के बाद इधर क्या है, सिर्फ क्लिक करना है। अभी देखो ऐसे क्लिक करने से क्या है, सब लेयर्स आ रहे हो। सो अभी इन सबको सिलेक्ट करके अभी थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। सो देखो अभी इसमें अभी बैकग्राउंड में कुछ भी नहीं है, ट्रांसपेरेंट है बैकग्राउंड है। ओके, अभी इन सबको क्या है ऐसे थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। इसको एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ अभी, एक कौन सा भी एक बॉक्स लेके अब क्या करो, इसको एक कलर दे देता हूँ। अब इसको बाहर से एक बॉक्स लेता हूँ, लेके आप एक शेड दे दो कौन सा भी, शिफ्ट पेज डाउन बोलो तो देखो अभी ये क्या है, पूरा ट्रांसपेरेंट है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इस तरह क्या है, आप Photoshop से लेयर्स को अलग-अलग फाइल करके सेव करके Coreldraw में ला सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।